Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं Macroeconomic Targets और उसके इंस्ट्रूमेंट के बारे में। साथ ही में डिस्कस किया जाएगा कि क्या रिलेशनशिप पाया जाता है micro एंड Macroeconomics में। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देती हूँ, आप मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर हर एक वीडियो की आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। साथ ही में Facebook पेज को भी लाइक कर दीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। शुरू करते हैं। अब Macroeconomic Targets और इंस्ट्रूमेंट को पढ़ना क्यों ज़रूरी है? प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हमने बहुत सारे मैक्रो इकोनॉमिक इश्यूज पढ़े थे, जिसमें हमने डिस्कस किया था ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के बारे में, बिजनेस साइकिल्स के बारे में, आ, कुछ पॉलिसीज़ थी आपकी, Fiscal policy, Monetary policy. तो एक वही है कि Macroeconomic Targets क्या हो सकते हैं, हमारा टारगेट क्या है इकोनॉमी में और इसके इंस्ट्रूमेंट क्या हो सकते हैं, कैसे आप उसको स्टेबलाइज कर सकते हो। So macro economic issues discussed are broadly classified as micro economic and macro economic policies. तो जो भी हमने मैक्रो इकोनॉमिक इश्यूज को पढ़ा था उसको हम दो भागों में बांटते हैं, एक है आपका micro economic और एक है मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज़। तो इसमें हम बात कर लेते हैं जैसे कि बहुत बड़े इश्यूज होते हैं इकोनॉमी के, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो गया, एम्प्लॉयमेंट हो गया, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हो गया, ये सारे के सारे क्या होती है, Macroeconomic Targets होती है जिनको हमें अचीव करना होता है। Every nation targets at high rate of growth. Her nation का टारगेट क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ रेट होना एक इकोनॉमी का और डेवलपमेंट होना, with a view to improving quality of life of people. क्योंकि इससे क्या है, ये सारा कुछ किया क्यों जाता है, ताकि जो लोगों की क्वालिटी है लाइफ की वो इम्प्रूव हो सके। A nation focuses to translate the process of growth into the process of development. हमेशा एक नेशन क्या करना चाहता है कि ग्रोथ की प्रोसेस के बाद वो ग्रोथ को किस में ट्रांसलेट कर देना चाहता है, डेवलपमेंट में। क्योंकि हमने पढ़ा था जो ग्रोथ होती है वो क्या होती है, क्वांटिटेटिव चीज़ है, जैसे कि नेशनल इनकम है, पर कैपिटा इनकम ले सकते हैं, लेकिन जो डेवलपमेंट होता है वो कॉन्टीन्यूस प्रोसेस होती है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाना, एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना, तो ये सारा कुछ डेवलपमेंट में आता है। So that the benefits of growth are equitably distributed. हम डेवलपमेंट की तरफ क्यों जाते हैं, क्योंकि हम ये कर सकें कि जो ग्रोथ है वो सारी की सारी इक्वालिटी में डिस्ट्रीब्यूट हो सके, इक्विटेबली डिस्ट्रीब्यूट हो सके। Also is it focuses to render development as a sustainable process. Sustainable का मतलब क्या होता है कि ना सिर्फ ग्रोथ और डेवलपमेंट सिर्फ एक कॉन्टिन्यूटली चलता रहेगा, बल्कि इसने क्या करना है कि जो हमारी फ्यूचर जनरेशन्स है उसको भी क्या करना है, उनकी भी जो डिमांड होती है उनको ध्यान में रखना है। ये ना हो कि आप लोग अपनी ग्रोथ डेवलपमेंट करते जाओ लेकिन बाद में कुछ बचे ही ना, फ्यूचर जनरेशन के लिए कुछ बचे ही ना। So the development capacity of the future generation is not eroded. ये ना हो कि फ्यूचर्स के लिए सारा कुछ ही क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो ये ध्यान में रखते हुए आपको डेवलपमेंट करनी है।
A country also targets to maximise, एक कंट्री का टारगेट होता है रेट ऑफ पार्टिसिपेशन, ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें, implying minimisation of rate of unemployment, ताकि क्या है अनएम्प्लॉयमेंट को दूर किया जा सके। Further every nation targets to stabilise the process of growth, implying minimizing the occurrence of inflationary and deflationary pressures in the economy. तो इसका टारगेट ये भी होता है कि ग्रोथ की प्रोसेस को अच्छे तरीके से स्टेबलाइज करना, साथ ही में मिनिमाइज करना आपके इन्फ्लेशनरी, एकदम से जो आपके प्राइसेस बढ़ने शुरू हो जाते हैं या कम होने शुरू हो जाते हैं, इन प्रेशर से भी क्या है इनको भी इकोनॉमी में मिनिमाइज करना। तो ये आपके क्या हो गए सारे के सारे Macroeconomic Targets हो गए कि हमारे टारगेट्स क्या हैं एक इकोनॉमी के ग्रोथ और डेवलपमेंट के। Next is policy instruments are needed to achieve the targets. अब इन टारगेट्स को पूरा करने के लिए आपको कुछ Instruments चाहिए। तो वो इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से होते हैं? एक होता है फिस्कल और दूसरा होता है मॉनेटरी पॉलिसीज़। जो मैंने डिस्कस किया था इश्यूज़ में, फिस्कल में क्या होता है कि गवर्नमेंट कहाँ पर एक्सपेंडिचर कर रही है, कहाँ पर एक्सपेंडिचर कर रही है, टैक्स लगा रही है, कहाँ से उसको मनी रिसीव हो रही है और कहाँ पे वो खर्चा कर रही है, ये सारा कुछ देखा जाता है। Monetary policy में ज़्यादातर आरबीआई की पॉलिसीज़ आ जाती हैं, जैसे कि स्टॉक एंड पेमेंट्स वगैरह करना किसी चीज़ का, या फिर आरबीआई ने सीआरआर, एसएलआर जो रेट्स होते हैं, एक बैंक रेट्स होते हैं, वो कैसे डिस्कस करने हैं। ये major macroeconomic policy instruments होते हैं। These are the variables that are directly under the type of political system. ये सारे के सारे पॉलिटिकल सिस्टम के ही अंडर होते हैं, गवर्नमेंट के अंडर ही होते हैं। It is important to note that instruments of macro economic policies are not substitute of each other. इन्होंने क्या बताया है कि ये नहीं है कि फिस्कल की जगह मैं Monetary policy यूज़ कर लूँ या मॉनेटरी की जगह फिस्कल यूज़ कर लूँ, ऐसा नहीं हो सकता। ये दोनों एक दूसरे के क्या है, सब्सटीट्यूट नहीं है, बल्कि क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री है। कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है कि एक दूसरे के साथ चलते हैं, ये दोनों एक दूसरे के साथ में चलते हैं। So rather they are complementary. Both fiscal and monetary instrument are to be used in tandem with each, कि दोनों ही यूज़ किए जाते हैं, फिस्कल भी और Monetary policy एक साथ में, मतलब टैंडम का मतलब साइड बाय साइड इन दोनों का यूज़ किया जाता है। It is for the government to define appropriate view to achieving the stipulated macroeconomic targets. तो ये यहाँ पे क्या है, गवर्नमेंट का रोल बन जाता है कि कैसे आपको इन पॉलिसीज़ को अपनाना है, कैसे सोल्यूशंस ढूंढना है, आपको टारगेट्स जो भी आपके Macroeconomic Targets हैं उनको कैसे अचीव करना है। तो ये था आपका कि टारगेट्स क्या होंगे मैक्रो इकोनॉमिक में और साथ ही में इसके क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट आप लोग यूज़ करोगे। तो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं relation between micro and macro economics के बीच में।
In the study of economics, both micro and macroeconomic analysis are of great significance. So the two are complementary to each other, मतलब एक दोनों के साथ में चलते हैं। Study of one is essential for the study of other. एक की स्टडी करना बहुत ज़रूरी है दूसरे को समझने के लिए। So Professor Samuelson has rightly observed there is really no opposition between micro and macroeconomics. कोई यहाँ पे ये नहीं है कि इन दोनों में ऑपोजिशन है, दोनों ही के दोनों बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। Both are absolutely vital and you are only half educated if you understand one while being ignorant of other. अगर आप बच्चे एक ही को स्टडी करते हो, इसका मतलब आप क्या है, आधे एजुकेटेड पर्सन हो, क्योंकि ये दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, आप किसी को भी इग्नोर नहीं कर सकते। सो Relation हम लोग समझ लेते हैं कैसे है। माइक्रो इकोनॉमिक एनालिसिस डिपेंड किस पे करता है, मैक्रो इकोनॉमिक एनालिसिस पे। मतलब आपका जो Micro है वो डिपेंड करता है मैक्रो पे। So micro economic analysis is based on the assumption, आपका जो माइक्रो इकोनॉमिक में हम एक चीज़ हमेशा पढ़ते थे that other things being equal, कि बाकी सारी चीज़ों को क्या रखा जाएगा, इक्वल रखा जाएगा। This assumption underlines the influence of macro economics on micro economics. तो इसी से ही हम इसका रिलेशनशिप ढूंढेंगे। फॉर एग्जाम्पल देख लीजिए, the rate of wages paid by a firm to its workers, जो कि एक वेजेस हैं एक फर्म अपने वर्कर्स को क्या है दे रही है, वो किस पे डिपेंड करेगा, depend on the rate of wages being paid by other firms in the economy. तो एक फर्म जो अपने वर्कर्स को पैसा दे रहा है वो किस पे डिपेंड कर रहा है कि बाकी सारी फर्म्स कितना अपने वर्कर्स को पैसा दे रही है। इसका मतलब क्या है, हमने मैक्रो इकोनॉमिक की अप्रोच को देखा, उसी से हमने क्या है एक छोटा सा, एक छोटी फर्म ने अपने वर्कर को पैसा दिया। This means macro economic influence कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी माइक्रो इकोनॉमिक को। सेकंड देख लेते हैं, the price fixed for a commodity, कि जो कि एक प्राइस फिक्स किया जाता है कमोडिटी का, is governed not by its demand and supply alone. ये सिर्फ एक ही कमोडिटी की डिमांड एंड सप्लाई सिर्फ उस पर नहीं निर्भर करता, but by the demand and supply of other good as well, बल्कि हम सारे के सारे गुड्स की डिमांड एंड सप्लाई को लेकर एक कमोडिटी के डिमांड एंड सप्लाई से प्राइस को डिटरमिन करते हैं। तो इसका मतलब मैक्रो इकोनॉमिक व्यू लिया गया, एक इंडस्ट्री ने आपका हम देखा है ना, इंडस्ट्री ने प्राइस को डिटरमिन किया, फिर एक फर्म वही प्राइस आपका लेना शुरू कर देती है। थर्ड पढ़ते हैं, the amount of goods that a firm is able to sell depends not only on the prices of the goods, कि जो भी एक अमाउंट है गुड का एक फर्म उसको सेल करना चाह रही है, that he is able to sell that, ये किस पे डिपेंड करेगा, it depends not only on the price of good, ये सिर्फ प्राइस पे नहीं डिपेंड करेगा by that firm, but also on the total supply of money in the society. लेकिन ये भी ध्यान में रखा जाएगा कि टोटल मतलब लोगों के पास पैसा कितना है, मनी की सप्लाई कितनी हो रही है, हो रही है मार्केट में। अगर ज़्यादा सप्लाई हो रही है मतलब लोगों के हाथ में पैसा ज़्यादा है तो वो डिमांड ज़्यादा करेंगे। तो आपका जो क्या है गुड्स का जो अमाउंट है एक फर्म जो उसको सेल करवाना चाह रही है वो सिर्फ प्राइस पे डिपेंड नहीं करता बल्कि टोटल सप्लाई पे डिपेंड करता है। It is therefore clear है that in order to study But a particular problem, कि अगर हमें एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को स्टडी करना है तो स्टडी एक मैक्रो इकोनॉमिक एनालिसिस की बहुत ज़्यादा क्या हो जाती है, ज़रूरी हो जाती है। इट बिकम इनडिस्पेंसेबल। तो हम होल को देखते हुए एक छोटे पार्ट को डिटरमिन कर सकते हैं, तो इसका ये मतलब है। नेक्स्ट देखते हैं, study of micro economic analysis is necessary for macro economic analysis. पहले मैं क्या पढ़ा था कि मैक्रो इकोनॉमिक पढ़ना ज़रूरी है Microeconomics को के लिए, अब क्या है, Micro पढ़ना ज़रूरी है मैक्रो के लिए। So study of macro economic calls for the study of micro economics. In fact society is the aggregate of individuals. क्या होता है कि जो सारी हमारी सोसाइटी है किससे बनी है, एग्रीगेट से बनी है, इंडिविजुअल्स के एग्रीगेट से बनी है, सम से बनी है। Just as society is composed of individuals, एक हमारी सोसाइटी अगर इंडिविजुअल से बनी है, सिमिलरली इंडस्ट्री किससे बनी होती है, इंडस्ट्री छोटी छोटी फर्म से बनी होती है, सेवरल फर्म से बनी होती है, जो कि होमोजीनियस प्रोडक्ट को बेच रहे हैं। तो होमोजीनियस प्रोडक्ट वाली जो फर्म्स होती हैं इनको मिला दिया जाता है और ये एक ब-, बड़ी क्या बन जाती है, इंडस्ट्री बन जाती है। So many industries constitute an economy. तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज एक इकोनॉमी को पार्ट होता है, कॉन्स्टिट्यूट करती है। नीड क्या है, अब नीड क्यों होती है, फर्स्ट पढ़ते हैं। Economy as a whole consist of the aggregate of several economic unit. कि अगर हमें सारी की सारी इकोनॉमी को पढ़ना है वो किसका सम है, छोटे छोटे यूनिट्स का, सेवरल यूनिट्स का सम है। To understand the functioning of the whole economy, अगर हमें होल इकोनॉमी के फंक्शनिंग को अंडरस्टैंड करना है तो हमें क्या है, डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स के इकोनॉमिक बिहेवियर को भी पहले अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। मतलब छोटे पार्ट से लेकर आपको बड़े पार्ट तक जाना पड़ेगा, इसका ये मतलब है। Second is study of national income necessitates the study of per capita income. तो अगर हम स्टडी करते हैं नेशनल इनकम की तो उससे ही हम क्या है, ये ज़रूरी हो जाता है कि पैसे पर कैपिटा इनकम पता हो। It is so because per capita real income influences consumption and investment of a consumer. अब पर कैपिटा इनकम होता क्या है कि टोटल इनकम को अगर मैं पॉपुलेशन से डिवाइड कर दूं, इसका मतलब ये कि एक, एक मतलब इंडिविजुअल के हाथ में कितना पैसा आ रहा है, कितनी उसकी इनकम आ रही है, तो कितना वो जीडीपी में मतलब अपना योगदान दे रहा है। तो इसका मतलब ये जो प-, पर कैपिटा इनकम आपका इन्फ्लुएंस किसको करता है, कंजप्शन को। अगर मेरे पास पता होगा कि कितना पैसा है, वो मेरा कितना मैं खर्चा कर रही हूँ, कितना मैं निवेश कर रही हूँ, ये सब कुछ डिपेंड होगा उस पर। So consumption investment decisions of individuals किसको डिटरमिन करेंगे, नेशनल इनकम को। तो हमारा जो खर्चा कंजप्शन पे हो रहा है, इन्वेस्टमेंट हम लोग कर रहे हैं, ये सारे के सारे डिसीजन बच्चे किसको इन्फ्लुएंस करते हैं, हमारी नेशनल इनकम को। तो इसका मतलब जो पर कैपिटा इनकम है, एक छोटा पार्ट है, वो हमारे पूरी इकॉनमी होल के नेशनल इनकम को डिटरमिन करती है। एक ये हो गया। Third is collection of all firms constitute industry, जो मैंने आपको बताया है। इंडस्ट जो फर्म्स होती हैं सारी की कलेक्शन को हम लोग इंडस्ट्री कहते हैं। And several industries form an economy, और बहुत सारी इंडस्ट्रीज, सेवरल इंडस्ट्रीज आपकी इकोनॉमी को बनाते हैं। इसीलिए Micro economic भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है मैक्रो को समझने के लिए, और मैक्रो पढ़ना बहुत ज़रूरी है Micro को समझने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए। तो ये टॉपिक आपका कवर हो चुका है। आगे हम और भी इसके टॉपिक पार्ट सब पार्ट्स करते रहेंगे। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा अच्छे से। कोई कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much. Subscribe, like and share and comment कीजिए अगर कोई भी कंफ्यूजन है, और आप मेरा चैनल अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.